फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी अनोखी और स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो एक ही मिठाई आपको दो मिठाइयों का टेस्ट देने वाली है। और इस मिठाई को हम केवल एक गिलास दूध में बिना घी, बिना चीनी के बनाकर तैयार करेंगे। इसे बनाने के लिए ना तो आपको मावा की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही चाशनी की। खाने में बहुत टेस्टी बनती है, तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमने सबसे पहले पैन में डालना एक गिलास दूध। ये वाला जो दूध है ये उबला हुआ दूध है, इसको मैंने फ्रिज में रखा हुआ था। अगर आपने कच्चा दूध लिया ना तो उसको पहले आपने अच्छी तरह से उबाल लेना है, और अगर वो उबला हुआ दूध है तो उसको हमने सिर्फ हल्का सा गर्म करना है, ज़्यादा गर्म नहीं उसको करना। बस इतना हम इसको गर्म करेंगे कि अगर आप इसको हाथ से छू कर देख सको ना तो आप इजीली इसको छू सको। तो अभी ये देखिए दूध को मैंने हल्का सा गर्म कर लिया क्योंकि ये पहले से ही उबला हुआ था तो इसको हमने ज़्यादा गर्म नहीं करना। और ये देखिए मैं इस तरह से छू रही हूँ ना तो मुझे ये बिल्कुल भी ज़्यादा गर्म नहीं लग रहा, बस आपने हल्का सा गर्म इसको रखना है। और अगर कच्चा दूध है तो पहले आपने उसको उबाल कर फिर ठंडा कर लेना, बस हल्का सा गर्म जब वो रह जाए उसके बाद हम बाकी इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करेंगे। तो अभी क्योंकि ये दूध देखिए हल्का सा गर्म है तो ये मैं इसमें आधा कप डाल रही हूँ गुड़ की शक्कर। आप इसकी जगह पे चाहें तो गुड़ को भी इसमें डाल सकते हैं। गुड़ को है जो कद्दूकस कर लीजिएगा, मेरे पास गुड़ नहीं था तो मैं इसकी जगह पे जो गुड़ की शक्कर इसमें डाल रही हूँ। आप इन दोनों में से कोई भी इसमें डाल सकते हैं। बस अगर गुड़ डाल रहे हैं तो उसको एक बार आपने अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेना जिससे वो दूध में ईजिली मेल्ट हो जाएगा। तो अभी हमने दूध में जो जैगरी पाउडर डाला है इसको एक बार अच्छी तरह से इसमें मिला देते हैं। अब क्योंकि हमने इसमें गुड़ की शक्कर डाली है तो इसको इसमें मेल्ट होने में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दूध हल्का गर्म है तो ये बहुत ही ईजिली इसमें घुल जाएगी। तो अभी हमने देखिए इसको जो गुड़ की शक्कर है इसको दूध में अच्छी तरह से मिला दिया है। बस आपने इस चीज़ का ही ध्यान रखना है, सिर्फ दूध ज़्यादा गर्म आपने बिल्कुल भी नहीं लेना। तो अभी ये देखिए शक्कर इसमें मिल चुकी है, तो अब हम इसको एक बार छलनी से छान लेते हैं। कई बार होता क्या है कि गुड़ में या जो गुड़ की शक्कर होती है ना इसमें इम्प्योरिटीज़ होती हैं तो वो सारी इससे निकल जाती हैं। तो आपने इसको एक बार छलनी से अच्छी तरह से छान लेना है। तो ये लीजिए हमारा जो गुड़ वाला दूध है ना वो बनकर बिल्कुल तैयार है। इसको रखते हैं एक साइड पे। अब हमने कढ़ाई दोबारा से फिर रख लिया और इसमें अब हम सारे इंग्रेडिएंट्स है जो वो डालेंगे। तो अभी हमने देखी कोई गैस का फ्लेम नहीं ऑन किया, मैंने इसको ऐसे चॉपिंग बोर्ड पे रखा हुआ है। तो जो गुड़ वाला दूध था ना वो हमने इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें एक कप डालेंगे पनीर। ये वाला जो पनीर है मैंने घर पर बनाया हुआ है, आप मार्केट का पनीर भी इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। और जो भी आपने पनीर लेना ना उसको पहले एक बार कद्दूकस कर लेना है। अगर आपने पनीर को फ्रिज में रखा हुआ है ना पहले, तो मिठाई बनाने से 10-15 मिनट पहले ही उसको बाहर निकाल दीजिएगा। और इसी के साथ आधा कप हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो दूध में पनीर और ये मिल्क पाउडर डालने के बाद हम इसको एक बार अच्छी तरह से मिलाएंगे। आपने ना इसको बिल्कुल अच्छी तरह से पनीर और मिल्क पाउडर को इस, इसमें जो मिला देना, इसमें गुठलियाँ सी नहीं आनी चाहिए, इसीलिए हम इसको पहले मिक्स करते हैं, उसके बाद गैस का फ्लेम है जो ऑन करते हैं। अगर आप जैसे गैस का फ्लेम पहले ही ऑन कर दोगे ना, गर्म में इसको मिल्क पाउडर को मिलाओगे तो एकदम से उसमें गुठलियाँ आ जाएंगी। इस तरह से आप पहले इसको अच्छी तरह से मिला लोगे तो मिठाई बहुत बढ़िया बनकर तैयार होगी।
तो अभी हमने देखिए पनीर और मिल्क पाउडर को दूध में अच्छी तरह से मिला दिया है। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे जो लगातार चलाते हुए पकाएंगे। मिल्क पाउडर की वजह से ना ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा और आपने फ्लेम हाई नहीं करना, इसको लगातार चलाते रहना है, क्योंकि मिल्क पाउडर से जब हम मिठाइयाँ बनाते हैं ना तो वो बहुत जल्दी तले पे लगनी शुरू हो जाती हैं, तो आपको इसको लगातार चलाते रहना है। और ये वाली जो मिठाई है ना आपको दो मिठाइयों का टेस्ट देने वाली है। जैसे हम kalakand बनाते हैं ना, इसमें आपको kalakand का भी टेस्ट आएगा, milk cake का भी टेस्ट आएगा। तो बहुत ही बढ़िया मिठाई आप ये घर पर ही बनाकर तैयार कर सकते हो। तो अभी हम देखिए जैसे जैसे इसको पकाते जा रहे हैं ना, ये पहले से गाढ़ा होता जा रहा है और इसका टेक्सचर भी चेंज होता जा रहा है। तो इसी तरह से ये होता जाएगा, जैसे जैसे आप इसको पकाओगे ना, ये देखिए इस तरह से होता जाएगा। और इसका जो कलर है ना वो आप कि, आ, किस कलर का गुड़ यूज़ कर रहे हो उस पर डिपेंड करता है। अभी मैंने देखिए जो गुड़ की शक्कर यूज़ की है वो थोड़ी सी लाइट ब्राउन थी, तो वैसे ही इस मिठाई का कलर आएगा। अगर हम थोड़ा सा जो डार्क वाला गुड़ होता है ना उसको यूज़ करते हैं तो वैसे ही मिठाई का कलर आ जाएगा। तो अभी ये देखिए बहुत ही प्यारा सा इसका कलर आ गया और मिक्सचर हमारा पहले से काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। और अभी देखिए इसने पूरी तरह से पैन को छोड़ना स्टार्ट कर दिया। तो हमने इसको तब तक पकाना है जब तक ये इस तरह से पूरी तरह से पैन को छोड़ना स्टार्ट नहीं कर देता। ओवर कुक नहीं करेंगे, पर जब ये इस तरह से होना स्टार्ट हो जाएगा ना तब तक हम इसको लगातार चलाते हुए पका लेंगे। और ये देखिए इसमें पता चल रहा होगा आपको कितना दानेदार ये वाला जो टेक्सचर है इसका आया है। और ना मैंने kalakand की रेसिपी अगर आप चीनी के साथ बनाना चाहते हो तो वो भी ऑलरेडी चैनल पर शेयर की हुई है। तो अभी ये देखिए मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार है। गैस का फ्लेम हमने कर दिया बंद। अभी कढ़ाई काफ़ी गर्म है ना, तो इसको ऐसे ही एक मिनट के लिए और चला लेते हैं। और अब पास से देखिए आप इसका टेक्सचर कितना दानेदार हो गया। अब आपने जिसमें भी बर्फ़ी जमानी है ना, कोई भी थाली या ट्रे, उसको घी या ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा। तो मैं इस कंटेनर में इसको बना रही हूँ, इसी के साथ मैंने इसमें बटर पेपर लगा दिया है और इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी लगा देंगे। इसके बाद हम इसमें जो हमारी बर्फ़ी वाला मिक्सचर है ना वो इसमें डाल देंगे। आ, बटर पेपर से होता क्या है, बर्फ़ी बहुत ईजिली निकल आती है। अगर आपके पास नहीं है ना तो आप उसके बिना भी इसको जमा सकते हो। तो ये हमने सारा जो इसका मिठाई का मिक्सचर है ना वो इसमें डाल दिया है और ऊपर से इसको चम्मच से ऐसे सेट कर देंगे। इसके बाद हम इसको फ्रिज में है जो 20 से 25 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। अब मैं इसके ऊपर अभी कुछ नहीं लगा रही, आप चाहें तो इसके ऊपर सिल्वर वर्क लगा सकते हैं गार्निशिंग के लिए, या ड्राई फ्रूट्स बारीक कट करके वो लगा सकते हैं, बादाम या काजू लगा सकते हैं। तो अभी हम इसको है जो फ्रिज में रख रहे हैं, 20 मिनट के बाद हम इसको फ्रिज में से निकालेंगे और उसके बाद जो मिठाई है उसकी कटिंग करेंगे। तो अभी मैंने देखिए इसको ये 20 मिनट के बाद निकाल लिया है और जो हमारे kalakand है ना वो अच्छी तरह से जम चुकी है। तो अभी हम इसको डीमोल्ड कर लेते हैं प्लेट में, ऊपर से ऐसे हल्का सा ही टैप करेंगे ना तो उसी से ये देखिए मिठाई निकल आएगी। बटर पेपर की वजह से ना मिठाई बहुत ईजिली निकल आती है। और अभी आप इसका टेक्सचर देखिए, जैसे हम milk cake बनाते हैं ना उसमें एक टेक्सचर आता है ना, वैसे ही इसका टेक्सचर आ गया। और अब हम इसके पीसीज हैं जो कट कर लेते हैं। आप जितने के साइज़ के पीस कट करना चाहो वैसे ही कर सकते हो। और ये देखिए बहुत ही दानेदार हमारा ये जो kalakand है, बिना चीनी बिना घी के बनकर तैयार है। और जैसे milk cake में डबल शेड आती है ना, एक लाइट सा कलर आता है एक डार्क, वैसे इसका कलर आ गया। और अभी मैं आपको तोड़कर इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। ये देखिए, आपको ऐसे लगेगा ही नहीं कि हमने इसको बिना घी के बनाया, बिना चीनी के बनाया, इतना ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। तो बताइएगा ज़रूर आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।